एक बार की बात है कि एक जंगल में सारे जानवर झुंड लगा के बैठे होते हैं। तब तक वहाँ से दो सर वाली एक चिड़िया आती है। उनको देख के सारे जानवर हंसने लगते हैं। अब वह चिड़िया सोचती है, यह सब देखकर मुझे हंस क्यों रहे हैं? लोमड़ी कहती है, अरे तुम कैसी हो चिड़िया, तुम्हारे दो सर हैं, मैंने तो ऐसी चिड़िया पहले कभी नहीं देखी। वह चिड़िया कहती है, तुम लोगों ने नहीं देखी, लेकिन हम लोग तो ऐसे ही होते हैं, हमारे दो ही सर होते हैं। लोमड़ी कहती है, अरे ये तो अजूबा ही है, वरना यहाँ तो कभी भी मैंने ऐसी चिड़िया नहीं देखी, पूरा जंगल देखा है। फिर वह लोमड़ी शेर खान के पास जाती है, शेर से कहती है कि हमारे जंगल में एक नई चिड़िया दिखी है जो बहुत बड़ी भी है। अब सारे जानवर पहुँच जाते हैं शेर खान के पास शिकायत करने के लिए। तो शेर कहता है, अरे हम देख लेंगे उस चिड़िया को, देखेंगे कि उसके दो सर कैसे हो गए। हमारे यहाँ तो कोई ऐसा जानवर है भी नहीं जिसके दो सर हों। ये चिड़िया हमारे झुंड में फिर तो रह न रह भी नहीं सकती जब उसके दो सर हैं, इसको हम निकाल के बाहर कर देंगे। और फिर लोमड़ी, हिरन और हाथी सब मिलके उसकी शिकायत करने लगते हैं और कहते हैं, शेर खान भाई जल्दी से जल्दी इस चिड़िया को भगा दो, वरना और भी जानवर दो मुँह वाले आ सकते हैं। और सारे जंगल में तहलका मच जाता है। बंदर भी होता है और लोमड़ी भी होती है और जो भी पशु पक्षी होते हैं, तोता, मैना, छोटे छोटे, वो सब यह कहते हैं, हाँ हाँ हम सहयोग करेंगे और इसको भगाओ यहाँ से, वरना हमारे जंगल का और हमारे झुंड का तो नाम ही ख़राब हो जाएगा। और सारे जानवर एकत्रित होके उस चिड़िया को ढूँढने लगते हैं, लेकिन वह ढूंढते ढूंढते शाम हो जाती है और चिड़िया कहीं नहीं मिलती है। तब तक एक चूहा छोटे से बिल्ली छोटे से बच्चों को खाने की तैयारी में रहती है। उस सब उन सब के दो सर थे। वह बिल्ली सोचती है, अगर यह बच्चे बच गए तो पूरे जंगल में दो मुँह वाले चिड़िया ही चिड़िया हो जाएँगी और हम लोगों का तो बहुत ही बुरा हाल होगा। तब तक वहाँ पे एक जो गिद्ध था वो देख रहा था बैठे बैठे कि यह बिल्ली हमारे बच्चों को खाने आई है। फिर बिल्ली वह जाके सारे जानवरों को बता देती है कि मैंने उस चिड़िया को देखा है और उनके बच्चों को भी देखा है, चलो मैं तुमको बताता हूँ वो चिड़िया कहाँ रहती है। फिर वह सांप, मेढक, सारे जानवर, सारे तालाब के जानवर या जो भी थे बस इकट्ठा होते हैं। सांप कहता है, अरे कोई बात नहीं तो क्या हुआ। हिरन भी कहता है, अरे कोई बात नहीं तो क्या हुआ, हमारे जंगल में कोई भी रह सकता है, इतना बड़ा तो जंगल है, उसमें अगर कोई रह भी लेगा और पता भी नहीं चलेगा। लेकिन शेर खान को यह बात पसंद नहीं आती, बंदर को भी अच्छी नहीं लगती। वह हिरन से कहता है, कैसी बातें करते हो। और सांप मेढक से कहता है कि यह बात ठीक नहीं है, हम लोग इतना दूसरों से घृणा करते हैं तो हमारा हाल क्या होगा। बच्चों, मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।